कोरोणा के समय रिवर्स माइग्रेशन करने वाले लोगों की सामने रोजगार भी एक बड़ी चुनौती है पहाड में बहुत से युवा है जो सरोजगार के जरीए अच्छी आमदनी हासिल कर रहे है पौड़े की सोनी भी इनमे से एक है उच्छी शिक्षा लेने वाली सोनी ने नौकरी की जगा मश्रूम की व्यवसाई को अपनाया आज उनके उगाए गए मश्रूम की बाजर में अच्छी मांग है मेरे लिए एक अच्छा फ्यूचर भी है और एक अच्छा व्यवसाई भी है तो लोग अब मेरे लिए मार्केट भी बन चुका है, पूरा खड़ा है, मार्केट मांगे भी होने लगी है कि मश्रूम को लोग काफी मात्रा में पसंद कर रहे हैं और मेरे साथ मेरा जो पूरा परिवार है, इसमें मेरे चाय देवर हो या साथ ससूर या हस्बेंड हो तो ये भी मेरे को भरपूर मात्रा में सपोर्ट करते हैं और कहते हैं कि हाँ करो तो मेरे को जो पहली कटनाईया आई थी तो अब मेरे को अतनी कटनाईया वो लगती नहीं है कि आसानी से हम लोग कर लेते हैं मार्केट से भी लोग काफी पसंद करते हैं कि मश्रूम चाहिए और परवतिय छेत्र में मश्रूम एक बहुत अच्छा व्यावसाय है सोनी के साथ ही काम कर रहे अभी शेक बताते हैं कि बाजार की मांग पूरी करने के लिए गाउं की बहुत सी महिलाओं को भी साथ जोड़ा गया है इससे महिलाओं की आर्थिकी बहतर हुई है मश्रूम उत्पादन करके जितनी कमाई हम यहाँ पे कर सकते हैं उतनी और किसी सबजी की वरायटी में नहीं हो सकती है तो हमने मश्रूम उत्पादन का काम किया और इसके सासथ हमने जितने भी आसपास के गरामіти शेत्र थे उनको भी अपने से जोड़ा कि वो भी मश्रूम की जितने डिमांड पहाड़ी शेतर में है उसको भी पूरा कर सके तो अभी तक हमने कम से कम 300 से जादा महिलाओं को ट्रेनिंग दे चुके हैं मश्रूम एक वाइटमिन डी का बहुत अच्छा सोर्स है तो यहां तक रिसर्च देखी गई है कि जो वाइटमिन डी के जो अगर किसकी इमिनिटी कम है और उसे वाइटमिन डी का डोस मिलता है या वाइटमिन डी के रिलेटेड और ज्यादा जो प्रोटीन्स और वाइटमिन मिनरल उनको मिलते हैं तो इसके कारण क्या होता है कि उनकी इम्मिनिटी बढ़ती है तो मश्रूम बहुत अच्छा सोर्च है आपका वाइटमिन डी का और उसी तरीके के पोशक तत्वा का परवती जनपतों में सोरोजकार की चाहा रखने वाले युवा मश्रूम उत्पादन को अपना सकते हैं